हेलो फ्रेंड्स, मैं अतुल द्विवेदी एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel binary tube Prayagraj में। हम लोग का लास्ट टॉपिक था, हम लोग डिस्कस कर रहे थे एमएस वर्ड के बारे में, जिसमें आज हम लोग कंटिन्यू करने वाले हैं उसके नेक्स्ट टॉपिक पे। तो आइए एमएस वर्ड को ओपन कर लेते हैं। तो हमने बात किया था एमएस वर्ड को ओपन करने का जो शॉर्टकट होता है, it means run command के थ्रू हम लोग ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपको प्रेस करना है विंडो प्लस are, then आपको यहाँ पे राइट करना है win word. Win word write करने के बाद आपको नेक्स्ट प्रेस करना है एंटर। जैसे आप एंटर प्रेस करेंगे आपके सामने आपका एमएस वर्ड ओपन होके तो आ जाएगा। उसके बाद आइए चलते हैं आप अपने नेक्स्ट पॉइंट पे। तो हम लोग यहाँ पे बात कर चुके थे bold, italic, underline, subscript, subscript, superscript, ये सारी चीजें हो गई थी। यहाँ पे हम लोग का रह गया था फॉर्मेट पेंटर। तो आइए आज बात कर लेते हैं कि क्या होता है फॉर्मेट फॉर्मेट पेंटर या फिर यूज ऑफ फॉर्मेट पेंटर। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, पहले कुछ एक डमी टेक्स्ट ले लेते हैं। उस डमी टेक्स्ट को लाने के लिए हमारे पास एक फंक्शन है, एक कमांड है, जिसका यूज करके हम उसको इनपुट कर लेते हैं। तो प्रेस क्या करना है, is equal to R A N D, then bracket open and close, उसके बाद इंटर। आप सबसे पहले यहाँ पे कर लेते हैं फॉर्मेटिंग। फॉर्मेटिंग आप बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन कुछ भी कर सकते हैं, फॉन्ट स्टाइल चेंज कर सकते हैं, कलर चेंज कर देते हैं और थोड़ा साइज इंक्रीज डिक्रीज कर लेते हैं। अब बात करते हैं फॉर्मेट पेंटर। फॉर्मेट पेंटर का मतलब ये एक ऐसा पेंटर है जो सिर्फ फॉर्मेट को कॉपी करता है, बाकी की चीजों को छोड़ देता है। It means उसकी वैल्यू को कॉपी नहीं करेगा। तो फॉर्मेट पेंटर को यूज करने का हम लोग के पास दो तरीके हैं, जिसमें पहला तरीका है, अगर आप सिर्फ एक बार यूज करना चाहते हैं तो सबसे पहले क्या कर लीजिए, उसको सिलेक्ट कर लीजिए और फॉर्मेट पेंटर पे जाके सिंगल क्लिक कर दीजिए। सिंगल टाइम लेफ्ट क्लिक करना है आपको। लेफ्ट क्लिक करने के बाद आप जहां पे भी उस फॉर्मेट को अप्लाई करना चाहते हैं, आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे उसके माउस के पॉइंटर का स्टाइल चेंज हो चुका है। जहां भी आप उसको पेस्ट करना चाहते हैं आपको जाना है और उस टेक्स्ट को सिलेक्ट करके क्या कर देना है, छोड़ देना है। जैसे ही आप उसको सिलेक्ट करके छोड़ देंगे, आप देख पा रहे हैं कि जो इसकी फॉर्मेटिंग थी, जो इस कंटेंट का टेक्स्ट कलर था, जो साइज थी, जो फॉन्ट स्टाइल था, वो सारी चीजें नेक्स्ट के वर्ड पे अप्लाई हो चुका है। ये तो रहा फर्स्ट टाइप। सेकेंड टाइप है, अगर आप इसको मल्टीपल टाइम यूज करना चाहते हैं तो वापस से क्या करेंगे, सेलेक्ट करेंगे और फॉर्मेट पेंटर पे जाके लेफ्ट डबल क्लिक करेंगे। अब ये मल्टीपल टाइम आप इसको यूज कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे हमने सेलेक्ट किया और छोड़ दिया, फिर दूसरे पे जाते हैं, फिर भी अभी फॉर्मेट पेंटर हम लोग का एक्टिव है, मतलब कि सीधा सा है, आप जितनी बार यूज करना चाहते हैं कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको डबल क्लिक करना होगा। अब उसके बाद इसको डीएक्टिवेट करना है, तो इसको डीएक्टिवेट करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, वापिस से जाके या तो आप फॉर्मेट पेंटर पे लेफ्ट क्लिक कर सकते हैं, या फिर आप आपके कीबोर्ड में जो एस्केप बटन होता है उसका यूज करके उसको डिससेलेक्ट कर सकते हैं। अब हम क्या करते हैं, इसको कंट्रोल प्लस जेड या फिर हम एक नया पेज ले लेते हैं और वहां से फिर से कुछ डमी टेक्स्ट इनपुट कर लेते हैं। आइए बात करते हैं अपने नेक्स्ट ब्लॉक की। तो नेक्स्ट ब्लॉक का नाम है आपका पैराग्राफ ब्लॉक। नेक्स्ट ब्लॉक का क्या नाम है? Paragraph block. Paragraph block में आप सबसे पहले देख पा रहे हैं कि अलग अलग टाइप की लिस्ट है। फर्स्ट पॉइंट है आपका लिस्ट। लिस्ट मेनली हम लोग क्या आपके हम लोग के दो टाइप के होते हैं, जिसमें आप एक को ओ एल के नाम से जानते हो जिसका पूरा नाम होता है ऑर्डर्ड लिस्ट, एक को आप यू एल के नाम से जानते हो जिसका नाम है अनऑर्डर्ड लिस्ट। ओ एल का मतलब ये होता है जहां पे आपको कोई ऑर्डर, कोई सीक्वेंस न पता चले, उस टाइप की लिस्ट को हम लोग ऑर्डर सॉरी जहां पे आपको आ, आपको सीक्वेंस ऑर्डर पता चलता है उस टाइप की लिस्ट को हम लोग ऑर्डर्ड लिस्ट कहते हैं। जहां पे कोई सीक्वेंस कोई टाइप नहीं पता चलता वहां पे हम लोग उसको अनऑर्डर्ड लिस्ट के नाम से जानते हैं। तो जैसे आप यूज करते हैं डॉट, स्टार, टिक, ये अलग अलग टाइप के जहां पे आप सिंबल वगैरह यूज करते हैं, जहां कोई नंबरिंग नहीं होती, उस टाइप की लिस्ट को हम लोग अनऑर्डर्ड लिस्ट के नाम से जानते हैं। अब बात करते हैं इसको यूज करने का तरीका। तो आपको क्या करना है, नॉर्मली कर लेना है सिलेक्ट। सिलेक्ट करने के बाद आपको चले जाना है जिस टाइप की आप लिस्ट यूज करना चाहते हो। फिर यहाँ से आप किसी एक को चूज करके आप क्या कर सकते हो, उस कंटेंट का लिस्ट बना सकते हो। अब जैसे आप लिस्ट बनाओगे वहां पे वो फॉर्मेट अप्लाई हो जाएगा। अब मान लीजिए इसके अलावा आपको और भी कुछ लिखना है तो आप जैसे इंटर प्रेस करेंगे वो ऑटोमेटिक ऐड होता चला जाएगा। अब आप मान लीजिए यहाँ पे भी कुछ लिखना चाहते थे, फॉर एग्जाम्पल मैं लिख देता हूँ this is binary tube, binary tube Prayagraj लिख देता हूँ। उसके बाद अब फिर से नेक्स्ट प्रेस करेंगे तो फिर से वो लिस्ट क्या होता जाएगा, ऐड होता जाएगा। अब मान लीजिए इसके अलावा आपको लिस्ट नहीं यूज करना है, फिर से आपको नॉर्मल टेक्स्ट लिखना है, तो वापस से एक बार आपको और क्या प्रेस कर देना है, इंटर प्रेस कर देंगे। तो जैसे ही इंटर प्रेस करेंगे वो जो लिस्ट वाली फॉर्मेटिंग एक्टिवेट थी वो डीएक्टिवेट हो जाएगी। अब बात करते हैं हम लोग नेक्स्ट टाइप की जो लिस्ट है जिसको हम लोग ऑर्डर्ड लिस्ट के नाम से जानते हैं, जहां पे आपको नंबर का टाइप मिल जाएगा या फिर आपको अल्फाबेट का टाइप मिल जाएगा या फिर आपको रोमन नंबर मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको जहां पे सीक्वेंस पता चल रहा है उस टाइप की लिस्ट को हम लोग ऑर्डर्ड लिस्ट कहते हैं। फिर से वही मेथड आपको सेलेक्ट करना है, उसके बाद जो भी चूज करना है आप चूज करके then जैसे इंटरप्रेस करते जाएंगे आपकी वो लिस्ट ऐड होती चली जाएगी। नेक्स्ट आपका है मल्टी लेवल लिस्ट। अब आप किसी लिस्ट के अंदर जब लिस्ट बनाते हैं तो उसको हम लोग मल्टी लेवल लिस्ट कहते हैं। जैसे पॉइंट नंबर वन का भी कई सारा पॉइंट है, पॉइंट नंबर टू का भी कई पॉइंट है, तो वहां पे जब हम लोग लिस्ट के अंदर लिस्ट बनाते हैं तो उसको हम लोग मल्टी लेवल लिस्ट के नाम से जानते हैं। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन आपका है इंडेंट। इंडेंट आपके यहाँ पे आप इंडेंट को क्या कर सकते हो, इंक्रीज कर सकते हो और डिक्रीज कर सकते हो। इंडेंट का मतलब आप कहाँ से लिखना स्टार्ट करना चाहते हो, कितना स्पेस देके लिखना, राइट करना स्टार्ट करना चाहते हो, तो आप इस ऑप्शन के थ्रू इंडेंट को इंक्रीज डिक्रीज भी कर सकते हो। तो अगर आपको डिक्रीज करना है तो आप डिक्रीज कर सकते हो, इंक्रीज करना है तो इंक्रीज कर सकते हो। हाँ, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मैं बताना भूल गया जिसमें आपका ये था फॉर्मेट पेंटर। तो फॉर्मेट पेंटर का शॉर्टकट की होता है कंट्रोल शिफ्ट प्लस सी। क्या होता है? Control shift plus C format painter मतलब किसी कंटेंट को किसी कंटेंट के फॉर्मेट को कॉपी करने के लिए। और फॉर्मेट पेंटर को मतलब उस फॉर्मेट को किसी दूसरे वर्ड पे पेस्ट करने के लिए आपको यूज करना पड़ेगा control plus shift plus V. जैसा कि आप यहाँ पे भी देख पा रहे हैं कि फॉर्मेट पेंटर की शॉर्टकट क्या होती है। नेक्स्ट पे बात करते हैं हम लोग। नेक्स्ट ऑप्शन आपका है सॉर्ट। हाँ, तो यहाँ पे हम लोग बात कर लेते हैं सॉर्टिंग की। तो सॉर्टिंग हम लोग के दो टाइप के होते हैं, या तो वो असेंडिंग होता है या तो वो डिसेंडिंग होता है। तो छोटे से लेके बड़े में या फिर बड़े से लेके छोटे में आपको क्या करना है, एक सीरियल में लिखना है वन टू टेन या टेन टू वन या ए टू जेड या जेड टू ए। तो इस टाइप से कंटेंट को चेंज करने के लिए हम वहां पे उसको सॉर्टिंग कहते हैं। तो सबसे पहले हम इसको कर लेते हैं सिलेक्ट और यहाँ से इसके सारे फॉर्मेटिंग को कर देते हैं रिमूव। अब क्या करते हैं, सॉर्टिंग करते हैं। तो सॉर्टिंग करने के लिए भी आपको क्या करना होगा, आप कंटेंट को सिलेक्ट कर लीजिए, उसके बाद सॉर्टिंग पे चले जाइए। फिर आपको सबसे पहला ऑप्शन मिलेगा आप किसके अकॉर्डिंग सॉर्ट करना चाहते हैं, किसी पैराग्राफ के अकॉर्डिंग, हेडिंग के अकॉर्डिंग या कोई आपका फील्ड बना है आप उसके अकॉर्डिंग सॉर्ट करना चाहते हैं। तो बाय डिफॉल्ट हम पैराग्राफ के अकॉर्डिंग सॉर्ट करना चाहते हैं। अब सॉर्ट में किसके अकॉर्डिंग चल रहे हैं यहाँ पे, या टेक्स्ट के या नंबर के या डेट के फॉर्मेट में। तो आप इसको भी टेक्स्ट ही रहने दीजिए। उसके बाद आप सिलेक्ट कर लीजिए असेंडिंग या डिसेंडिंग। तो हम असेंडिंग या डिसेंडिंग जो भी करना चाहते हैं क्या कर देंगे, सॉर्ट कर देंगे। तो अभी देखिए आपका कंटेंट जो स्टार्ट हुआ वो बी से हुआ है। अब देखिए जैसे हमने सॉर्ट किया तो वो आर से स्टार्ट हो गया। It means पहले आर आता है फिर आपका बी आता वी आता है। तो आप सॉर्टिंग फंक्शन के थ्रू आप कंटेंट को सॉर्ट कर सकते हो। नेक्स्ट ऑप्शन आपका है पैराग्राफ मार्कर के नाम से, जिसको हम जानते हैं। यहाँ पे आपको ये फंक्शन दो चीजें प्रोवाइड करता है। पहली चीज तो वो ये क्या करता है, आपको बता देता है कि कहाँ कहाँ पैराग्राफ आप यूज किए हैं, या फिर कुछ फॉर्मेटिंग ऐसी होती है जो हिडन रहती है, आपको नहीं दिखती, तो ये उसको भी शो करवा देता है कि वहां पे आपकी कुछ और फॉर्मेटिंग यूज हुई है। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं डॉट डॉट करके ये सारी चीजें क्या है, हिडन है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये कॉमा है फिर डॉट है। तो जो फॉर्मेटिंग हिडन रहती है, कुछ ऐसी फॉर्मेटिंग होती है जिनको ये पैराग्राफ मार्कर शो करवाता है। नेक्स्ट ऑप्शन आपका है अलाइनमेंट एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, आपसे एग्जाम में भी पूछ लिया जाता है इसकी शॉर्टकट की वगैरह या फिर कैसे हम लोग अलाइनमेंट करते हैं। तो अलाइनमेंट तो वैसे तो आपको यहाँ पे चार तरीके दिए हैं, लेकिन होता तीन ही है। तो बात करते हैं यहाँ पे अलाइनमेंट। अलाइनमेंट आपके चार टाइप के होते हैं, जिसमें पहला है लेफ्ट अलाइनमेंट, दूसरा है सेंटर अलाइनमेंट, तीसरा है आपका राइट अलाइनमेंट और फोर्थ एंड लास्ट है जस्टिफाई। तो बाय डिफॉल्ट आपका जो अलाइनमेंट होता है वो हमेशा और हमेशा लेफ्ट होता है, लेकिन आप इसको राइट सेंटर भी करना चाहते तो कर सकते हैं। इसको यूज करने के लिए आपको सबसे पहले कंटेंट को कर लेना है सिलेक्ट। कंटेंट को जैसे ही सिलेक्ट करेंगे आप अब अलाइनमेंट पे जाके क्लिक जैसे ही करेंगे, आप देखिए आपका कंटेंट क्या हो चुका है, सेंटर हो चुका है। राइट को यूज करते हैं तो सारा कंटेंट आपका राइट हो जाएगा और जस्टिफाई करते हैं तो दोनों साइड से इक्वल मार्जिन लेके वो कंटेंट को फिक्स कर देता है। It means word के बीच में गैप को इंक्रीज कर देता है। अब बात करते हैं आपके लेफ्ट अलाइनमेंट का जो शॉर्टकट की होता है कंट्रोल प्लस एल होता है। हम लोगों ने इस पे बात किया था कि मैक्सिमम शॉर्टकट की बने हैं किसी भी वर्ड के पहले लेटर से, तो कंट्रोल प्लस एल होता है लेफ्ट अलाइनमेंट का। सेंटर का होता है कंट्रोल प्लस ई, ध्यान दीजिएगा एग्जाम में क्वेश्चन आता है। नेक्स्ट है कंट्रोल प्लस are जो कि अलाइनमेंट राइट का होता है शॉर्टकट की। एंड लास्ट है आपका control plus J, it means alignment आपको जो जस्टिफाई होता है वो कंट्रोल प्लस जे होता है। नेक्स्ट ऑप्शन है आपका लाइन एंड स्पेसिंग। तो यहाँ पे क्या होता है, लाइन एंड पैराग्राफ स्पेसिंग में आप दो लाइन के बीच में या दो पैराग्राफ के बीच में स्पेस को इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हो। बाय डिफॉल्ट तो वन पॉइंट जीरो रहता है, लेकिन आप चाहते हो उससे ज्यादा कम भी करना चाहते हो तो कर सकते हो। तो क्या करना है आपको, सबसे पहले कंटेंट को कर लेना है सिलेक्ट, फिर जाना है आपको यहाँ पे, फिर लाइन स्पेसिंग मोर ऑप्शन में आप चले जाइए। यहाँ पे आपको सारी चीजें दिख जाएंगी, आप डिटेल्स में उसके आ, स्पेस को इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको बिफोर दिख रहा है, आफ्टर। अब दो लाइन या दो पैराग्राफ के पहले आप स्पेस को इंक्रीज करना चाहते हो, डिक्रीज करना चाहते हो, तो यहाँ से आप क्या करना चाह कर सकते हो, इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हो। यहाँ पे आपको उसके प्रीव्यू में भी दिख रहा होगा कि वो कैसे इंक्रीज डिक्रीज कर रहा है, या फिर आप आफ्टर में करना चाहते हो तो आफ्टर में भी कर सकते हो। It means पहले लाइन या पहले पैराग्राफ के बाद आप कंटेंट को इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हो। तो यहाँ से आप उसको इंक्रीज डिक्रीज करने के बाद जैसे ही कर दोगे ओके, तो वहां से उसका स्पेस जितना भी आप किए रहोगे वो अप्लाई हो जाएगा। नेक्स्ट ऑप्शन आपका शेडिंग। तो ये क्या करता है, आपके टेक्स्ट के बिहाइंड में शेड कर देता है, कलर दे देता है। तो आप यहाँ से उसको भी क्या कर सकते हो, अप्लाई कर सकते हो। जो भी आपको कलर देना है आप यहाँ से चूज करो, सेलेक्ट करो, then वो अप्लाई हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका बॉर्डर।
तो बॉर्डर यहाँ पे आपको डिफरेंट टाइप का मिलने वाला है, जिसमें आपको सबसे पहले मिलेगा बॉटम बॉर्डर। बॉटम का मतलब डाउन वाला लेयर, टॉप बॉर्डर मतलब उसके ऊपर का, left means left, right means right side, या फिर नो बॉर्डर या फिर ऑल बॉर्डर। तो क्या करते हैं हम लोग इसको कर लेते हैं सेलेक्ट और बॉर्डर को अप्लाई करके देख लेते हैं। तो आप बॉटम पे करते हो तो आप देख पा रहे हो उसके नीचे हो रहा है, टॉप पे करते हो तो उसके टॉप पे हो रहा है, लेफ्ट में तो लेफ्ट हो रहा है, राइट करते हो तो राइट, या फिर कोई बॉर्डर लगा दिए हो रिमूव करना चाहते हो तो उसको भी रिमूव कर सकते हो। या फिर आपको ऑल बॉर्डर करना है तो आपको चारों साइड आपके बॉर्डर लग जाएंगे, या फिर आपको सिर्फ आउट साइड करना है या फिर सिर्फ इन साइड करना है तो आपको यहाँ पे डिफरेंट टाइप के बॉर्डर के स्टाइल मिल जाएंगे। आप यहाँ से डिफरेंट डिफरेंट बॉर्डर को अप्लाई कर सकते हो। यहाँ से आपका एंड होता है पैराग्राफ ब्लॉक। नेक्स्ट है आपका स्टाइल ब्लॉक। तो स्टाइल ब्लॉक में क्या है, देखिए यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे थे, अलग अलग फॉन्ट को चेंज कर रहे थे सिलेक्ट करके, लेकिन यहाँ पे क्या है, आपको पहले से ही कुछ चीजें फिक्स कर दी गई हैं, जैसे उसका फॉन्ट चेंज है, उसको इटैलिक कर दिया गया है, कहीं पे उसको बोल्ड कर दिया गया है। तो बना बना एक फॉर्मेट हम उसको भी यूज कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ से मैनुअली भी उनको चेंज कर सकते हो। तो कर लेना है आपको सिलेक्ट, then आप जिसको भी यूज करना चाहते हैं आप जैसे ही उस पर क्लिक करेंगे वो फॉन्ट स्टाइल के साथ साथ कई सारी चीजें आपको यहाँ पे चेंज कर देता है। तो यहाँ से आप अलग अलग स्टाइल टेक्स्ट की चेंज कर सकते हो। यही से आपका एंड होता है आपका स्टाइल ब्लॉक। स्टाइल ब्लॉक में आपको यहाँ पे सारी चीजें दिख रही हैं, बना बना एक फॉर्मेट है जिसको आप यूज कर सकते हो। तो दोस्तों मैं आप लोगों से एक गुजारिश करना चाहूंगा कि अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको नई नई वीडियोस की लेटेस्ट अपडेट आप तक पहुंचती रहे। अब आइए बात करते हैं नेक्स्ट वाले ब्लॉक की। तो नेक्स्ट वाले ब्लॉक का नाम जो है वो क्या नाम है, एडिटिंग ब्लॉक। नेक्स्ट वाले ब्लॉक का क्या नाम है, एडिटिंग ब्लॉक। दोस्तों कौन सा टैब पढ़ रहे हैं हम लोग, होम टैब। होम टैब में लास्ट ब्लॉक हम लोग का है एडिटिंग ब्लॉक। एडिटिंग ब्लॉक में जो सबसे फर्स्ट ऑप्शन है वो है find option, it means find function. तो फाइंड फंक्शन के थ्रू हम अपने पूरे डॉक्यूमेंट से किसी भी वर्ड को, किसी भी टेक्स्ट को फाइंड कर सकते हैं। फाइंड फंक्शन का जो शॉर्टकट की होता है वो कंट्रोल प्लस एफ होता है। तो हम क्या करते हैं, फॉर एग्जाम्पल मुझे फाइंड करना है एड, कि कहाँ पे मेरे डॉक्यूमेंट में या फिर कहाँ कहाँ मेरे डॉक्यूमेंट में एड वर्ड या एड टेक्स्ट है। तो क्या करते हैं, तो सबसे पहले ध्यान ये दीजिएगा कि जहां पे ये कर्सर पॉइंटर ब्लिंक करेगा ये फाइंड फंक्शन वहीं से स्टार्ट करेगा फाइंड करना, उससे पहले किसी वर्ड को फाइंड नहीं करेगा। It means anti clockwise नहीं चलेगा, वो क्लॉकवाइज चलेगा। तो जहां भी कर्सर होगा वहां से वो फाइंड करना स्टार्ट करेगा, फिर then जैसे ही लास्ट तक जाएगा फिर से ऊपर से फाइंड करेगा, लेकिन उसके जो स्टार्ट स्टार्ट होने का जो रूल है वो जहां भी कर्सर होता है वहां से राइट चलता है। हम इसको कर लेते हैं स्टार्टिंग में और क्या करते हैं, कंट्रोल प्लस एफ प्रेस कर देते हैं। कंट्रोल प्लस एफ हमने प्रेस किया तो आपके सामने यहाँ पे आपका फाइंड फंक्शन स्टार्ट हो, हो जाएगा।
तो अब क्या करना है, यहाँ पे जिसको भी फाइंड करना है उस वर्ड को मुझे यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, टाइप करना पड़ेगा। तो वर्ड को कर देते हैं हम लोग टाइप। जैसे फॉर एग्जांपल मुझे सर्च करना था एड को, तो देखिए जैसे ही एड को सेलेक्ट किया हमने, आप देख पा रहे हैं कि सारे जगहों पे जहां जहां एड था वो ऑटोमेटिक एक्टिव हो चुका है। या फिर आप इससे पहले वाले एमएस वर्ड में अगर करते हैं तो वहां पे आपको और ऑप्शन मिलेंगे, आप एक एक पे जाके नेक्स्ट नेक्स्ट करके फाइंड कर सकते हैं। तो फाइंड फंक्शन के थ्रू आप अपने डॉक्यूमेंट पेज में किसी भी वर्ड को, किसी भी कंटेंट को फाइंड करना चाहते हैं तो फाइंड कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन, नेक्स्ट फंक्शन आपका रिप्लेस फंक्शन, जिसकी शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस एच। तो ध्यान दीजिएगा, एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कौन सा ऐसा फंक्शन है जिसको यूज करने पे फाइंड फंक्शन भी वर्क करता है, तो वो आपका रिप्लेस फंक्शन है जिसको यूज करने पे आपका फाइंड फंक्शन भी वर्क करेगा। तो या तो आप कंट्रोल एच प्रेस कर लीजिए या फिर रिप्लेस फंक्शन पे यूज करते हैं। तो देखिए यहाँ पे जैसे ही कंट्रोल एच प्रेस करें हम या फिर रिप्लेस फंक्शन पे हमने क्लिक किया तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे आपका फाइंड फंक्शन भी वर्क कर रहा है। तो आपको मान लीजिए कोई आपकी स्पेलिंग एरर हो गई या फिर किसी वर्ड की जगह पे कोई और वर्ड लिखना चाहते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे हम लोग का जो आ, यहाँ पे इंसर्ट लिखा है वहां पे हम लोग होम लिखना चाहते हैं या फिर लेआउट लिखना चाहते हैं। फॉर एग्जाम्पल हम होम लिखना चाहते हैं। तो सबसे पहले आप फाइंड करिए कि किसकी जगह पे क्या लिखना है। तो मुझे जहां पे इंसर्ट है वहां पे क्या टाइप करना है, उसको रिप्लेस करना है किससे, होम से। तो जैसे ही करते हैं यहाँ पे आपको कई चीजें मिलेंगी, आप एक साथ भी रिप्लेस कर सकते हो सारे को या फिर एक एक करके भी रिप्लेस कर सकते हो। तो हम यहाँ पे रिप्लेस ऑल करते हैं तो आप, आप देख पा रहे हो all done we made two replacement. It means इस पूरे डॉक्यूमेंट में आ, दो जगहों पे, दो प्लेस पे, टू प्लेसेस पे क्या थे आपका वो इंसर्ट वर्ड था जिसको वो क्या किया, रिप्लेस करके होम कर दिया। तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि जहां पे आपका इंसर्ट था वहां पे आपका होम हो चुका है। नेक्स्ट ऑप्शन है आपका सेलेक्ट। तो सेलेक्ट के थ्रू आप पूरे टेक्स्ट को भी सिलेक्ट कर सकते हो या फिर आपके एमएस वर्ड डॉक्यूमेंट में कोई ऑब्जेक्ट क्या किया है आपने यूज किया है, कोई पिक्चर वगैरह, कोई शेप वगैरह, तो आप उसको भी सिलेक्ट कर सकते हो। या फिर select all with text, select all text with similar formatting, या फिर आप उन टेक्स्ट को सिलेक्ट करना चाहते हो जिन जिन टेक्स्ट पर सिमिलर फॉर्मेटिंग लगी हुई है। और नेक्स्ट है आपका सिलेक्शन पेन। तो सिलेक्शन पेन आगे भी मिलने वाला है, तो हम लोग इसके बारे में बात करेंगे। तो सिलेक्ट ऑल की तो शॉर्टकट की कंट्रोल प्लस ए होती है, आप इसके थ्रू भी सिलेक्ट कर सकते हो। तो दोस्तों यहीं से एंड होता है हम लोग का होम टैब। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको जरूर पसंद आ रही होगी, और अगर वीडियो पसंद आ रही तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए, और एक लाइक एक शेयर तो बनता है। और अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो रही है, कोई भी डाउट है, चाहे कुछ आ, किसी भी टेक्स्ट को ले, किसी भी टैब से रिलेटेड या कोई भी पॉइंट से रिलेटेड समझने में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, तो आप हमको कमेंट सेक्शन में कमेंट के थ्रू आप किसी भी क्वेश्चन को पुटअप करके हमसे डायरेक्टली उसका आंसर ले सकते हैं। तो आज के लिए यहीं तक, धन्यवाद।